राश्प्रती बाइडन, फर्स्ट लेडी डॉक्टर जील बाइडन, डिस्टिंग्विज गेश्ट, उमंग और उत्षा से भरे हुए इंडियन अमेरिकन मेरे प्यारे साध्यों, आप सबको नमस्कार, सबसे पहले तो मैं राश्प्रती बाइडन के मित्रता पूर्ण स्वागत और दिर्ग द्रश्टी पूर्ण संबोधन के लिए उनका रदे से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, करता है प्यूर्ण पूर्य व्यूर्य उफ्यूर्ण पूर्ण फ्रेंड्स आज बाइट आउस में शामदार स्वागंत समारब के एक प्रकार से भारत के एक सो चालीस करोड देश वासियों का सन्मान है एक सो चालीस करोड देश वासियों का गवरो है यह सम्मान अमेरिका में रहने वाले चार मिलियन से अधिक भारतिय मुल्के लोगों का भी सम्मान है इस सम्मान के लिए बरास्पती बाइटन और डॉटर जील बाइटन का उनके प्रती रिदे से बहुत बहुत आभार विक्ते करता हूं Friends, this grand welcome ceremony at the White House today is an honor and pride for 1.4 billion people of India. This is also an honor for more than 4 million people of Indian origin living in the US. For this honor, I express my heartfelt gratitude to President Biden and Dr. Jill Biden. प्रधान मंत्री गुन्ने के बाद तो मैं स्वयम तो कई बार यहां पर आया हूं, लेकिन इतनी बड़ी संख्या में इंडियान अमेरिकन समुदाय के लिए White House के द्वार आज पहली बार खोले गए हैं। Friends, about three decades ago, I came on a visit to America as a common man. At that time, I had seen the White House from outside. After becoming the Prime Minister, I have come here many times, but today for the first time, the doors of the White House have been opened for the Indian American community in such large numbers. भारतिये समुदाय के लोग अपने टैलेंट, कर्मटता और निश्टा से अमेरिका में भारत की शान बढ़ा रहे हैं। आप सब हमारे सबंधों की असली ताकत है। आज आपको दिये गए सम्मान के लिए मेराश्पती बाइडन और Dr. जील बाइडन का रजे से अभनान करता हूं। उनका जितना धन्यवाद करो, उतना कम है। Stat. . The people of the Indian community are enhancing India's glory in the U.S. through their talent, hardwork and dedication. You are the real strength of our relationship. I thank President Biden and Dr. Jill Biden for the honor you've been given today. I think I can't thank him enough for this. The societies and institutions of both India and the U.S. are based on democratic values. The constitutions of both countries begin with the following three words. We, the people, as President Biden just mentioned. Both of our countries take pride in their diversity. Both of us believe in the fundamental principle of in the interest of all, for the welfare of all. Post-COVID, world order एक नया रूप ले रहा है. इस कालखंड में भारत और अमेरिका के मित्रता पूरे विश्व के सामर्थ को बढ़ाने में पूरक होगी. ग्लोबल गुड के लिए बैश्विक शांती, स्थीरता और सम्रुद्व का लिए दोनो देश साथ मिलकर काम करने के लिए प्रतिवज्द्ध है. हमारी मजबूत स्ट्रेजिक पार्टर्शिप प्रतिव की ताकत का स्पष्ट प्रमान है. In the post-COVID era, the world order is taking a new shape. In this time period, the friendship between India and the US will be instrumental in enhancing the strength of the whole world. The two countries are committed to work together for the global good and for global peace, stability and prosperity. Our strong strategic partnership is a clear proof of the power of democracy. Friends, अपसे कुछी देर में राश्परणी बाइडन और मैं भारत, अमेरिका सम्मंदो और अन्यक्षेत्रिय और वैश्विक मुद्धों पर विस्तार से बात्तित करेंगे. मुझे विश्वास है कि हमेशा की तरह आज भी हमारी बात्तित बहुत सकारात्मक और उप्योगी रहेगी. आज दो पर को मुझे यू-एस कॉंग्रेस को एक बार फिर से सम्मोर्दित करने का आउसर मिलेगा. इस सम्मान के लिए मैं आपका रुदे से अभारी हूँ. मैं यही कामना करता हूँ. और एक सो चालिस करोड भारत वासी भी यही कामना करते हैं कि भारत का तिरंगा और अमेरिका का स्टार एंड स्टाइप हमेशा नई उचाईयां छूते रहें. राश्पति बाइडन, डॉक्टर जील बाइडन, एक बार फिर आपके इस ने भरे निमंतर के लिए, आपके घर में जोशी भरे स्वागत और आतित्य सत्कार के लिए, मैं आपका और एच्छो चालिस करोड हिंदुस्तान वाज्चों की तरफ से आभार प्रगड करता हूं, जै हिंद, गॉट ब्लेस अमेरिका, बहुत बहुत दैन्यवाद, जै हिंन, गवाद गुद ब्लेस ने एक लिए विए, आपके लिए, अटिए जै हिंद बाल्या इस विए, चैनल भूफ भी प्रग्वेद झाटी करों, जै हिंन, जै हिंद, गूड इनधू जैंद इड टार इस विए, व्ल्धश बाहदार आतित्तान विए, टीज वर्वे